नमस्कार दोस्तों, आज सोमवार है है ना? तो सोमवार सुकुमार। तो आज Sukumar Ray की Sukumar Ray की Sukumar Ray का लिखा हुआ एक नया एक नया कहानी लेके आई हूँ मैं आप लोगों के सामने। ये भी अनुवाद साहित्य है। जब हम लोग पढ़ते पढ़ आगे बढ़ेंगे इस कहानी में हम लोगों को समझ में आएगा। और इसमें एक चीज़ मैं बोलूँ, this story is very near to me. ये ये जो कहानी है मेरे दिल की बहुत पास है। चलिए आगे बढ़ते हैं पढ़ते हुए। माता की आकाश की परी है, तो आका मतलब वो वो रहती है आकाश में। आकाश के जो लोग परियां हैं हर एक के पास एक एक करके तारा है उन लोगों के पास। माता की के माता की अपनी जो तारा है उस तारा को हर रोज़ सुबह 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 जो ओस गिरती है ना, उस ओस से हर रोज़ सुंदर से उसको धुल के अच्छे से साफ करके इतना चकमक करके रखती थी कि वो उसे जब भी रात को कोई भी इंसान धरती से देखता आ, रात के आसमान की तरफ, तो सिर्फ माता रिखी की जो तारा है ना उसी को ही सारे लोग देखते और कहते देखो कितनी सुंदर है। और ये सुन सुन के ना बाकी सारे आस, आ, आसमानों की जो परियां हैं उन लोगों को बहुत ही बहुत ही जलन होती थी। ताने बोल के एक देवता थे, वो हैं पेड़ पौधों के देवता। वो अपने पेड़ पौधों में रस का रस रस का सहयोग देते थे। वो हर डाली में फूल लोगों को खिला खिलाया करते थे और उनके रस से, उनके ऊर्जा से उनके पेड़ पौधे इतना सुंदर हरा भरा होता था कि ताने खुद ही हर एक पत्तों के तरफ देखते और विस्मयचकित होके कहते, इतना सुंदर इंसान और कुछ नहीं देखना चाहेगा, पता है, और कोई भी सुंदर चीज़ हो ही नहीं सकता मेरे पेड़ पौधों से बढ़कर। लेकिन सारे लोग इंसान क्या करते थे पता है? जब माता रिखी की तारा रात को जब उदय होती थी तब ताने के पेड़ पौधों को भी वो लोग पार करके वही माता रिकी की जो तारा है उसको ही वो लोग देखते थे। और इससे ताने को बहुत गुस्सा हुआ, बहुत ही गुस्सा आया। वो कहने लगा, अच्छा तारा, ये तारे ता, तारे कितने दिन रोशनी बिखरे बिखरेगा बिखरेगी? दो दिनों में ही तो इनका रोशनी एकदम बुझ जाएगी। लेकिन जितना दिन जाता रहा, चलता रहा, उतने ही दिन, उतने ही माता रिकी का जो तारा है ना, वो और भी सुंदर और और भी प्रकाशमय होना होकर सबको रोशनी बिखेरती रही और सारे लोग धरती से उसी को देखते। एक दिन क्या हुआ, रात के अंधेरे में सारे सब जब सो गए और सो के अपने अपने सपनों में जब विभोर हो गए, तो तब ताने एकदम चुपके चुपके दो आसमानों के परियों के कान का कानों में बोल दी बोल के आए, भाई सुनो, हम लोग एक काम करते हैं, सारे लोग मिलके ना माता रिकी को मार के उसका उसकी जो तारा है ना उसको हम लोग लेके आ जाते हैं। तो वो परियां बोले, अरे चुप चुप, ऐसे मत बोला करो, माता रिकी अभी जागी हुई है। पूर्ण पूनम की रात को जब पूनम की जो रोशनी है, चंद्रमा की जो रोशनी है, उसके तरफ देखते हुए, उस रोशनी के तरफ देखते हुए जब माता रिकी अपने आप ही अपने आँखों को मूंद लेंगी, तब तब आना। ये सारी बातें कोई नहीं सुना। सिर्फ अगर कोई सुना तो पानी के जो देवता हैं, पानी के जो राजा हैं, जल के राजा, उनकी एक छोटी सी गुड़िया थी, नन्ही सी गुड़िया। वो जो नन्ही गुड़िया है ना, वो हर रात को वही माता रिकी की जो तारा है, उस तारा की जो छाया, जो प्रतिच्छवि पड़ती थी पानी के ऊपर, ठीक उसके नीचे वो सो जाती थी और माता रिकी को अपने सपनों में देखती थी। सिर्फ वही सुना उन दुष्ट परियों की और ताने की जो वार्तालाप, और वो सुन के उस नन्ही पर नन्ही सी जान की दोनों आँखों से पानी बहना शुरू हुआ। इसी बीच दक्षिण हवा, दक्षिण बा, दक्षिण दक्षिण दिशा का जो हवा है, जो पवन है, दक्षिण पवन अपने हिसाब से मन मौजी होके वो गुनगुन करके गाना गाते हुए पानी के जो पानी के बगल में आके खड़ा हुआ और जल के राजा की जो छोटी सी गुड़िया है ना, वो धीरे धीरे पुकारना शुरू की। दक्षिणा पवन, ओ दक्षिणा पवन, जानते हो माता रिकी को ना ये लोग मार डालने के लिए सोच रहे हैं। ये सुन के दक्षिणा पवन हाय हाय करके उठा और वो रोने लगा। तब नन्ही सी गुड़िया बोली, अरे चुप हो जाओ, चुप हो जाओ, अभी ये सोचो कि अब हम क्या करें। तब दोनों मिलके मशवरा करके वो लोग सोचे तो भाई माता रिकी को तो सब कुछ बताना पड़ेगा ताकि वो पूनम की रात को वो जागते रहे। तो प्रभात काल सूरज उगने से पहले ही दक्षिणा पवन राजा की दुलाली को कहने लगे कि अरे उठो उठो, जाना है ना। तो तभी तभी सूरज जो है नहा धो के सुंदर सा सिंदूर लपेटे अपने सोन सुनहरे पोशाक में पूब गगन से सबको सुप्रभात कहने लगे और राजा की गुड़िया, राजा की दुलाली सूरज के सामने जाके बहुत प्यार से बोली, मैं आसमानों के देश में जाना चाहता हूँ घूमने के लिए। तो सूरज ने कहा, अच्छा ठीक है रुको, बोल के वो अपने एक सुनहरी सी किरण उसके सामने आगे रख दी और उस किरण के ऊपर चढ़ के राजा की दुलाली धीरे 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 आसमान की तरफ बढ़ती लगी, बढ़ने लगी। और सुबह सुबह पूरे चारों तरफ तब पता है एकदम एक एकदम फॉग, फॉग बोलोगे, फॉग बोले तो कुआसा, पूरा चारों तरफ वो जो दक्षिणा पवन है ना, उस फॉग से वो पूरा का पूरा उस राज्य को जहाँ से जिस किरण के ऊपर चढ़ के राज दुलाली जाने लगी थी, उसको सारे लोगों के आँखों से ओझल कर दी, अदृश्य कर दी। ऐसे ही धीरे धीरे राज दुलाली माता रिकी के घर तक पहुँच गई और पहुँच के बोले क्या क्या हुआ है। तो माता रिकी बोली, मैं कहाँ जाऊँगी? ठीक है, पूनम के रात यहाँ पर मैं अपनी जो तारा है ना, उसको मैं पहरा दूँगी। और क्या कर सकते हैं? उसके बाद जो होगा देखा जाएगा। राज दुलाली फिर मेघों के, फिर बादलों के आड़ में, बारिशों के बूंदों के सहायता से धरती पे उतर के आ गई। इसके बाद पूनम की रात आई, ताने और वो दो दुष्ट पड़ी एकदम दौ भागते हुए माता रिकी को पकड़ने गए। माता रिकी अपने दोनों हाथ से अपनी जो तारा है ना, उसको कस के पकड़ के रखी थी और अपने प्राण से भी प्रिय उस तारा को बचाने के लिए वो दौड़ने लगी। दौड़ दौड़ दौड़। आसमान के रोशनी के नीचे जो छाया, जो मिल्की वे है, जिसको हम लोग कहते हैं आकाश गंगा, उस आकाश गंगा के छाँव के तले निःशब्द में, निःशब्द होके वो दौड़ती लगी, दौड़ने लगी और उनको उनको पकड़ने के लिए ताने और वो दो दुष्ट परियाँ उनके पीछे दौड़ने लगी। ये सब कुछ जैसे लोगों को बाहर से देख के लगा कि वो लोग लुका छिपी खेल रहे हैं। दक्षिणा पवन स्तब्ध होकर देखने लगी। राज दुलाली रात को जागे हुए विषय विभोर होके देखती लगी। तारा एक तारे से दूसरे तारों की दुनिया में आसमानों की परी जाने लगी, लेकिन हर एक के पास जहाँ तक माता रिकी जाए, सारे लोग उसको विमुख करें, उसको बोले अरे भागो यहाँ से, भागो यहाँ से। ऐसे ही दौड़ते दौड़ते माता रिकी आखिर में बहुत ही श्रांत हो गए, बहुत ही वो थक गई और वो दौड़ नहीं पाई। तब उसके मन में आया, जल के राजा की जो दुलाली है, जो लड़की छोटी सी गुड़िया है, वो उसे बहुत प्यार करती है, तो वो उसके पास जा सकती है। ये सोचते ही वो पानी के अंदर डूब गई। डूबी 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 एकदम नीचे जहाँ पर काला गाढ़ा ठंडा पानी है, उसके अंदर जाके वो छुप के रही। और राज दुलाली माता रिकी को छुपाने के लिए बहुत सारे हरे हरे जो आ, पत्ते होते, पानी के जो पौधे होते हैं, उनसे उनको ढक दिए। तब सारे लोग ढूँढने लगे, सारा आसमान वो लोग छान मारे, कहाँ गया, कहाँ कहाँ गई कहाँ गई। एक परी अचानक से बोलने लगी, वो देखो वो देखो, पानी के नीचे है वो। ताने बोलने लगा, ऐसा? माता रिकी को छुपा के रखा है? कौन? कित, किसका इतना साहस है? राज दुलाली की सीने में डर बैठ गया, वो कांपती लगी, लेकिन वो कुछ नहीं बोली, वो चुप रही। तब ताने आके धीरे से बोला, ठीक है रुको, मैं इसका एक उपाय निकालता हूँ। जहाँ तक वो बोला, हजारों पौधे उस पानी के बगल में वो लेके आए और उनके जो जड़ है उससे वो लोग सारे जो पेड़ पौधे हैं वो पानी को, उस जल को अपने अंदर समाहित करना शुरू किया। तो धीरे धीरे उस ज तालाब बोलो, तालाब की पानी धीरे धीरे कम हो गया। तो माता रिकी तब जल को अपने शरीर से फेंकते हुए, मतलब वो जब उठ के आ गई वहाँ से। अब जब वो वो ठंडा काला उस शांत जल के नीचे जब वो छुपी हुई थी तो उसके अंदर से जितना कष्ट है वो सारे चला गया था। जो भी इतना देर से वो परिश्रम कर रही थी, इतना भागा दौड़ी कर रही थी, तो उसके शरीर के सारे जो श्रम था वो दूर हो गया। अब वो अपने फिर से स्फूर्ति से वो दौड़ना शुरू की। पूरे आसमान भर वो छूट दौड़ने लगी, दौड़ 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 दौड़ती ही रही। सारे लोग मिलके कहने लगे, अरे अरे हम लोग नहीं कर पाए यार, हम लोग उससे नहीं छीन पाए। तो ताने तब गुस्से में आके बोले, नहीं होना ही पड़ेगा। ये बोल के ही अचानक से वो उसी रास्ते के एक बगल में, रास्ते के बगल में एक एक तारा गिरा हुआ पड़ा था, एक बहुत ही बड़ा सा तारा तारा वो उस तारे को लेके अचानक से माता रिकी के हाथों के तरफ वो फेंक के मारा। झन झन करके आवाज़ हुई। सारे लोग देखे, माता रिकी अचानक से रो पड़ी। भयंकर भयंकर दुख उसके आंसुओं से, उसके आर्तनाद से निकल आई। इतने दिनों से वो बहुत बहुत कोशिश करके अपनी वो तारा को वो संभाल के रखी थी। आज वो तारा टूट गई, सात टुकड़ों में बंट गई।
तब ताने आके दौड़ के आके उन सातों टुकड़ों को अपने दोनों हाथों से बिखेर दिए पूरे आसमान में और कहने लगी, कहने लगे, अरे अब सारे लोग देखें, सारे लोग सिर्फ देखेंगे तुम्हारे तारा को नहीं, मेरे पौधों के सुंदरता को। दुष्ट परियाँ हंसने लग गई बहुत जोरों की। अभी भी अगर जब भी दक्षिणा पवन के देश में अगर तुम कभी जाओगे ना, देखना वहीं वो टूटा हुआ तारा सात टुकड़ों में आसमान के तले एक ही जगह पे झिकमिक करके अभी भी अपना रोशनी बिखेर रही है। जब हम लोग नींद के राज्य में चले जाते हैं, ठीक उससे पहले राज दुलाली अभी भी उन छः, उन सात टुकड़ों की जो छाया है, जो प्रतिबिंब है, उसके साथ वो खेलती है। और पूनम के रात में दक्षिणा पवन जब बहता है, तब माता मातारी की गहरे सांस से अपने अपने ही उन सातों टुकड़ों को देखती है और तब हम सबको सुनाई पड़ता है उसकी दुख भरी दीर्घ सांस। तो दोस्तों आज यही है, ये भी बच्चों का ही एक स्टोरी है और इस स्टोरी को, स्टोरी से ये सिखाया गया है, if you have something very good, if you possess something very precious and you are not doing something wrong to anyone, still, still you may get hurt. अगर आपके पास बहुत अमूल्य सा कोई चीज़ है जो और किसी के पास नहीं है, आप बहुत अच्छे से भी अगर उसको संभाल के संजो के रखते हो और किसी का भी कभी अगर आप बुरा नहीं चाहते हो, फिर भी आप देखोगे कि लोग आपके वो एक पोजीशन, उस एक पोजीशन के पीछे, उस एक संपत्ति के पीछे ज़रूर हाथ धो के पड़ते हैं। वो लोग उतना दूर अगर ना भी आगे बढ़े तो वो उसका नुकसान ज़रूर करना चाहते हैं। बच्चों, इस कहानी को सुनने के बाद आप लोगों को लग सकता है कि माता रिकी की तो दोस्त है, हाँ, जल जल के जो राजा हैं उनकी जो दुलाली है, दुलाली ये एक बंगाली वर्ड है, इसका अर्थ होता है लड़की, कन्या, दुलाली। तो राज दुलाली जो है वो उसकी फ्रेंड थी, दोस्त थी। जो दक्षिणा पवन है वो उसका दोस्त है। लेकिन सब कुछ सही है, चलता है, लेकिन फिर भी देखो वो लोग उसकी तारा को वो लोग तोड़ दिए।
तो ये और ये कहानी भी ऐसा ही ख़त्म हुआ कि माता की दुख भरी सांस, साँसें, माता की दुख भरी साँसें हम सुन सकते हैं जब भी दक्षिणा पवन बहता है। लेकिन इसका मतलब ये हो गया है क्या उसका जो तारा है वो टूट गया सातों सातों खानों में। तो हम लोग अगर रातों के आसमान, सही बोलूँ, जब भी मैं रात के आसमान देखती हूँ, जो सप्तर्षि मंडल है ना, वो देखते हुए मुझे यही याद आता है। और मैं बहुत बहुत देर तक वही सातों तारा, तारे को, ता, तारों की जो मंडल है उसको मैं देखते रहती हूँ और सोचती हूँ, देखो ये अलग ही माइथोलॉजी है, लेकिन इसमें भी कितने सुंदर से बोला गया कि किसी का एक बहुत कोशिश करके एक बहुत प्रेशस सा एक तारा था, तारा थी जिसको किसी ने तोड़ दिया, लेकिन फिर भी क्या उसके प्रकाश को क्या कोई उसको बुझा पाया क्या? नहीं। वो सातों टुकड़ों में सात ऊर्जाओं का, सात प्रकाश का अलग अलग, पहले तो सिर्फ एक सोर्स था, सोचो अब वो सात अलग अलग सोर्स बनके रोशनी बिखेर रही है। बच्चों, और जो लोग मेरी ये कहानी सुन रहे हो, मेरी ये कहानी का पठन सुन रहे हैं आप, मेरा एक ही आग्रह है, चोट आ सकता है ज़िंदगी में, वो आपको तोड़ भी सकता है, तोड़ने दीजिए। जैसे आईना टूटता है फिर क्या होता है, हर एक टुकड़ा एक अलग आईना होके हम लोगों के सामने एक अलग लेकिन सुंदर प्रतिबिंब बनाता है, प्रतिच्छवि हम लोगों को भेंट करता है। वही उसका साफल्य है, उसी में उसका एक्सेलेंस है। तो दुख जितना भी आए, जितना भी आप टूटो, मेरा ये प्रार्थना होगा कि हम हर एक टुकड़ों में अपना संपूर्णता, अपने जो मिठास है, उस मिठास को हर किसी के पास पहुंचा दे, हर एक टुकड़ों से, टुकड़े से, है ना। तो आज का ये स्टोरी यहाँ तक ही ख़त्म हुआ, कहानी यहाँ तक ही थी। तो टाटा।